Hey the lovies, how are you all? कैसी है मेरी lovies army, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। गाइस, आज मेरे साथ एक बहुत बड़ा मिराकल हुआ है और इस मिराकल के बारे में मैंने मेरे INSTAGRAM स्टोरी पे पोस्ट करा है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में INSTAGRAM की लिंक पे ज़रूर क्लिक करना और स्टोरी ज़रूर चेक करना। ऐसा फील हुआ है कि आज मुझे मेरा बर्थडे गिफ्ट रिसीव हुआ है बहुत ही अनएक्सपेक्टेड वे में, जो कि है यूनिवर्स की तरफ से। आज की रीडिंग्स होने वाली हैं NEW MOON के बेसिस पर, एज NEW MOON हमारा कल है। कुछ लोग उसे कल भी मना सकते हैं, परसों भी मना सकते हैं, कुछ लोग you know सब अपने अपने डेट्स के अकॉर्डिंगली, अपने अपने कैलेंडर के अकॉर्डिंगली मनाएंगे, तो मैं उसके लिए कुछ नहीं बोलूँगी। बस आप लोग को इतना ज़रूर बोलना चाहती हूँ कि NEW MOON डे का रिचुअल आप लोग करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए पहले रीडिंग्स को स्टार्ट करने से पहले चेक करते हैं NEW MOON एनर्जीज कैसी होने वाली हैं, डिवाइन का इंडिकेशन, भगवान का संकेत आपके लिए क्या होने वाला है, कैसी आपकी एनर्जीज होने वाली हैं, सारी चीज़ें चेक करेंगे। स्टार्ट करेंगे आज की रीडिंग्स। ध्यान रखें रीडिंग्स जनरल है। remedies का वीडियो आज दोपहर को दो बजे मैंने डाल दिया था, जिसमें थोड़ा सा ग्लिच आ गया था, तो मैंने फिर से पोस्ट कर दिया था, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। NEW MOON की एनर्जीज चेक करेंगे हम सब लोग। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्रा की ज़्यादा चैंटिंग करेंगे, डिवाइन गाइड करें। ये NEW MOON मेरी lovies army के लिए कैसा होने वाला है, ये NEW MOON मेरी lovies army के लिए कैसा होने वाला है, डिवाइन गाइड करें। ये NEW MOON मेरी lovies army के लिए कैसा होने वाला है, क्या संकेत मिलने वाले हैं, क्या बदलाव होने वाला है, ये NEW MOON कैसा रहने वाला है, कैसी एनर्जीज रहने वाली हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। डिवाइन गाइड करें और बताएं कि ये NEW MOON मेरे व्यूअर्स, मेरी lovies army के लिए कैसा होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, पहला कार्ड आ गया है, nothing will come for this situation. जिसके बारे में आप सोच रहे हो अभी इस सिचुएशन में बदलाव इतने पॉजिटिव नहीं आने वाले हैं। बहुत जो भी नेगेटिविटी दिमाग में बैठा के रखे हो ना, उसका कोई हल नहीं है, तो उसको अपने दिमाग से निकालो। दूसरा कार्ड आ गया है, यू आर गुड इनफ। आप खुद ही बहुत हो, आप खुद ही इनफ हो चीज़ों के लिए और हर चीज़ों को रिसीव करने के लिए इस पूरे ब्रह्मांड में। आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, आप खुद में इतने बड़े बड़े बदलाव देख सकते हो जो आपने कभी सोचे भी नहीं थे, लेकिन उसके लिए आपको भी रेडी रहना पड़ेगा। That's a very wonderful thing. A new start is coming. जैसा कि NEW MOON, new energies, new changes के बारे में होता है, एक अच्छी न्यू स्टार्टिंग आपकी शुरू होने वाली है ये NEW MOON. एक और कार्ड निकालूंगी मैं, एक लास्ट कार्ड और निकालूंगी मैं आप लोगों के लिए।
Okay, nothing is yet in stone. दो चीज़ों का पहला भी ये मैसेज यहाँ पर भी बताया गया है, यहाँ पर भी बताया गया है। बॉटम डेक आया है that is work through your fears. अपने डर पर काम करिए, अपने डर को ख़त्म करने की कोशिश करिए, क्योंकि वही आपकी चीज़ों को फेवरेबल बनाएगा, वही आपके आने वाले समय को बदलेगा। जब तक ये डर दिमाग में भरा रहेगा ना कुछ बदलाव हो, हो पाएंगे और ना ही कोई अंतर हम किसी भी चीज़ का देख पाएंगे। ओके, आई होप कार्ड्स आपको बहुत अच्छे से दिख रहे होंगे। मैसेज यहाँ पे बहुत सारे आए हैं, लेकिन ऐसा इंडिकेशन समझ में आ रहा है आप या तो खुद में डर रहे हो या सिचुएशन से डर रहे हो। एक अंदर ही अंदर एक घबराहट, एक अंदर ही अंदर चीज़ों को लेकर एनजाइटी भरी हुई है और उस वजह से चीज़ों पर इतने पॉजिटिव मैनर पर नहीं वर्क कर पा रहे हो जैसे वर्क आपको करना चाहिए। कहीं ना कहीं आप चीज़ों से डर रहे हो, कहीं ना कहीं किसी प्रकार का डर आपके अंदर बहुत ज़्यादा भरा हुआ है और ये डर आपको निकालना पड़ेगा, तभी आप एक अच्छी न्यू बिगनिंग के लिए तैयार हो पाओगे। क्योंकि ये न्यू मून समझ में तो आ रहा है कि डिवाइन आपके लिए बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं, लेकिन जब तक ये डर आपके अंदर रहेगा ना, कोई भी नए बदलाव आपके अंदर नहीं आने वाले हैं। चलिए देखते हैं कैसे क्या बदलाव होने वाले हैं new moon. Please divine guide करें क्या चेंजेस होने वाले हैं ये न्यू मून डे पर मेरे व्यूअर्स के लिए, मेरी lovies army के लिए क्या नए बदलाव होने वाले हैं, कौन से नए बदलाव मेरे व्यूअर्स के लिए होने वाले हैं, कौन से नए बदलाव मेरे व्यूअर्स के लिए होने वाले हैं। थोड़ा अपने माइंड को ना फ्री रखो, चीज़ों के लिए ओवरथिंक करने से कुछ भी नहीं होगा। ओके, तो पहला कार्ड ही आ गया है डेविल का। Okay, you have to be cautious. आपको थोड़ा चीज़ों को लेके समझना पड़ेगा। और मैंने आपको शुरुआत में ये बात बोली ना, आप बहुत नेगेटिव हो रहे हो, ये चीज़ यहाँ पर भी बहुत समझ में आ रही है। एक माइंड में नेगेटिव माइंडसेट बहुत ज़्यादा आपके अंदर चीज़ों का भरा हुआ है, एक प्रेशर चीज़ों का बहुत ज़्यादा फील कर रहे हो। अगला कार्ड आया है दैट इज़ द वर्ल्ड का, जो इंडिकेट कर रहा है अनएक्सपेक्टेड वे में चीज़ें बेटर हो सकती हैं, लेकिन वो चीज़ें तभी बेटर होगी जब आप खुद में चीज़ों के लिए रेडी होगे। पहले सारे कार्ड्स मैं निकालूंगी, उसके बाद मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगी कि डिवाइन का क्या इंडिकेशन है। द मून का कार्ड आया है, एक और कार्ड निकालूंगी आप लोगों के लिए। One more card, one more card मेरे व्यूअर्स के लिए। ओके, वाओ, द लवर्स का कार्ड आया है। श्री कृष्ण राधा रानी का आशीर्वाद आपको मिल रहा है। श्री कृष्ण राधा रानी का आशीर्वाद आपको मिल रहा है। बॉटम डेक भी चेक कर लेते हैं। We have the hermit. Okay, कार्ड्स को अच्छे से प्लेस कर लें, फिर एक बार ध्यान से सब लोग मिलकर कार्ड्स को और क्लैरिफाई करके समझेंगे और चीज़ों को क्लैरिटी के साथ समझेंगे। ठीक है, तो सारे कार्ड्स हमारे सामने आए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मुझे आपकी कार्ड रीडिंग्स के अकॉर्डिंग समझ में आ रही है, ये न्यू मून आपके लिए एक अच्छी नई बिगनिंग भी लेकर आ रहा है, एक अच्छा समय जिसका आपने इंतज़ार करा है। कोई आपकी बहुत बड़ी इच्छा इस समय बहुत जल्दी पूरी होने वाली है। कोई एक इच्छा जिस पे आप बहुत समय से वर्क करना चाह रहे हो वो बहुत जल्दी से पूरी हो सकती है। थोड़ा अपनी स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़, थोड़ा अपनी spirituality का यूज़ करिए। आपके अंदर का स्पिरिचुअल एनर्जी आपको वो हर चीज़ दे सकता है जो आप डिज़ायर करते हो। बहुत कन्फ्यूजन भी दिमाग में बैठा हुआ है, चीज़ों का डर बहुत है, जो मैंने यहाँ पर भी आया है वर्क थ्रू your fears. एक डर आपके अंदर चीज़ों का बहुत भरा है, how things will happen, कैसे चीज़ें होंगी, कैसे मुझे पॉजिटिव आउटपुट देगी, और वो डर कहीं ना कहीं आपको ना चीज़ों के अंदर एकदम बांध के रखा है, जिसकी वजह से जो नई चीज़ें हैं, जो आने वाली चीज़ें हैं, आप उसको भी नहीं समझ पा रहे हो, आप कहीं ना कहीं उसको भी निगलेक्ट कर रहे हो, उसको भी you know side out कर रहे हो, जो कि आपके लिए गलत बात है। थोड़ा आपको रिस्क लेना पड़ेगा, थोड़ा अगर आगे बढ़ रहे हो, चीज़ों को एक्सपीरियंस करना है तो एक रिस्क तो माइंड में रहेगी, और ये रिस्क एक ऐसी चीज़ मुझे दिख रही है जो आने वाले समय को एक अच्छे पॉजिटिव आउटपुट पर बदल सकती है। लेकिन वो तभी बदलेगी, वो तभी पॉजिटिव होगा, वो तभी अच्छा होगा जब आप खुद से तैयार रहेंगे, जब आप खुद से अंदर से सोचोगे कि नहीं, मैं अच्छी चीज़ें रिसीव कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। अगर आप उसी शेडो के अंदर बैठे हुए हो कि कुछ अच्छा नहीं हो सकता, कोई नई चीज़ नहीं मिल सकती, डिवाइन भी उस केस में आपकी हेल्प नहीं कर सकता। डिवाइन क्या, कोई भी आपकी हेल्प नहीं कर सकता, क्योंकि आपका माइंडसेट ही चीज़ों के अंदर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव बना हुआ है। कहीं ना कहीं आप अपनी लाइफ में थोड़ी नेगेटिव थिंकिंग को ख़त्म करिए। I know आपके साथ पास्ट में बहुत गलत हुआ है, लोगों ने बहुत गलत करा है, लेकिन आने वाले समय में हम चीज़ों को इग्नोर नहीं कर सकते। हमें हर चीज़ को एक्सपीरियंस करना है जो हम डिज़ायर करते हैं, और वो चीज़ हमें तभी मिल पाएगी जब हम अंदर से खुश रह पाएंगे, जब हम अंदर से चीज़ों के लिए रेडी रह पाएंगे। तो आपको अपनी नेगेटिव एनर्जी, नेगेटिव थिंकिंग को ख़त्म करना पड़ेगा। किसी प्रकार की इच्छा पूरी हो सकती है, किसी प्रकार से भगवान आपकी मदद कर सकते हैं, कोई ना कोई अनएक्सपेक्टेड हेल्प मिल सकती है, लेकिन वो हेल्प आपको तभी मिलेगी जब आप अपने इंट्यूशंस को समझोगे। ये न्यू मून की एनर्जी मुझे पॉजिटिव तो बहुत दिख रही है, और ये भी बदलाव समझ में आ रहे हैं कि डिवाइन आपकी अनएक्सपेक्टेड वे में हेल्प तो करेगा, लेकिन वो तभी करेगा जब आप चीज़ों से खुद के अंदर से रेडी हो पाओगे। So I feel like energies are very positive, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है that is आप एक ऐसे ह्यूमन बीइंग हो, आपकी एनर्जी ऐसी है जो सब कुछ कर सकती है, जो सबको डिज़ायर करती है, लेकिन कन्फ्यूजन बहुत है, क्लैरिटी बिल्कुल भी नहीं है, समझ में नहीं आ रहा चीज़ों को कैसे बिल्डअप करना है, कैसे बेटर करना है। उसकी वजह से अभी सिचुएशन आपकी लाइफ में इतनी स्टेबल, इतनी हैप्पीनेस नहीं है। The lovers का कार्ड आया है, श्री कृष्ण राधा रानी आपके साथ हैं, जो भी आप चाहते हो, जो भी आप डिज़ायर करते हो in terms of love life, वो भी कहीं ना कहीं बहुत हद तक पूरी हो सकती है, और वो तभी होगी जब आप अपनी तरफ से रेडी रहोगे, ये सारे नेगेटिव थॉट्स को आपको अपने अंदर ही अंदर ख़त्म करना है, बंद करना है। अच्छा पार्टनर मिलेगा आपको, चॉइसेस आप अच्छी बना पाओगे, अच्छे चुनाव आप कर पाओगे कि मुझे कैसी चीज़ें करनी है, क्या करनी है। मतलब ये न्यू मून आपकी लाइफ में एक अच्छा लव रिलेशनशिप को बिल्डअप करेगा। अगर ख़राब रहा है रिलेशन तो बेटर होगा, लेकिन गलती बिल्कुल मत करना। चॉइसेस क्लियरली बनाओ, माइंड में क्लैरिटी रखो कि मुझे चीज़ों को कैसे करना है, चीज़ें कैसे मेरी लाइफ में होगी, ऑटोमेटिकली उसका एक अच्छा कंक्लूजन मिल जाएगा। जितना कंफ्यूज रहोगे सिचुएशन उतनी नेगेटिव होगी। एक अच्छी बिगनिंग आपके साथ हमेशा है, नई नई चीज़ों को आप एक्सपीरियंस करोगे। ये न्यू मून, कुछ लोग ऐसा भी सोचेंगे कि कुछ भी बेटर नहीं हो रहा है, सब कुछ नेगेटिव होता जा रहा है, बट अगर आपकी प्लानिंग बहुत सही है, आपके माइंड में क्लैरिटी बहुत है, आपका गोल एकदम क्लियर है, तो ये न्यू मून आपके हर एक विश को पूरा करेगा जो आप डिज़ायर करते हो। Happy new moon day, Radhe Radhe.